कुमुद एक गरीब घर की बेटी थी, वे गरीबी में भी बीकॉम कर रही थी, मनीश ने उसे पहली बार कॉलेज में देखा, वे उसे देखता ही रह गया, उसने सोचा कि कितनी सुन्दर लड़की है, अगर इसकी शादी उससे हो जाए तो उसकी किस्मत ही बदल जाए, एक दिन मनीश उसका पीछा करता हुआ, उसके घर पहुँच गया, उसने देखा कि कुमुद तो बहुत गरीब है, घर में दो चार पाई, कुछ बरतन और कपड़ों के सिवाए कुछ भी नहीं है, कुमुद के पिता सुखबीर ने मनीश को जागते हुए देखा, तो पूछा, कौन हो साहब, मनीश बोला, क्या ये आपकी बेटी है, हाँ, मेरी ही बेटी है, कोई गलती हो गई उससे क्या, नहीं बाबुजी, कोई गलती नहीं हुई, दरसल मैं आपकी बेटी का हाथ मांगने आया हूँ, मैं इन से शादी करना चाहता हूँ, आई आई ये, बैठिये साहब, मगर मैं तो आपको जानता भी नहीं, जानता तो मैं भी आपको नहीं, बस एक बार इन्हें कॉलिश में देखा, तभी ये मुझे पसंद आ गई, आज इनका पीछा करते हुए, मैं आपसे बात करने आ गया, हम दो भाई हैं, माबाप नहीं है, मैं पढल लिखा हूँ, दोनों भाई साथ में बिजनिस करते हैं, क मुझे आपकी बेटी के अलवा कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ मुझे बेटा कह दीजे, साहब नहीं, सुखबीर बहुत खुश हुआ, उसके तो भाग खुल गए, जो इतना अमीर लड़का उसकी बेटी का हाथ मांगने आया है, सुखबीर ने हां कर दी, बहुत साधारन तर जेठानी सोनिया बोली, क्या सोचने लगी कुमुद, ऐसा घर तो तुमने सपने में भी नहीं देखा होगा, कुमुद को लगा जैसे उसकी जेठानी ने ताना कसा हो, कुमुद को उसकी जेठानी उसके कमरे में ले गई, कुमुद ने उससे कहा, दीदी, बहुत प्यास वैसे फ्रिज का तो तुमने कभी पिया नहीं होगा, नॉर्मल हिला देती हूँ। सोनिया पानी दे कर बोली, अच्छा कुमद अब ये कपड़े कहने बदल लो, वैसे भी तुमें इतना बोज लारने की आदत नहीं होगी। मनीश ने कुमद से कहा, कुमद, भावी बहुत बड़े घर की बेटी हैं, और पिता जी मरने से पहले सब कुछ बड़े भया के नाम करके चले गए, इसलिए भावी को थोड़ा घमंड भी है, लेकिन तुम उनकी किसी बात को दिल पर मत लेना, कोई भी बात हो, तुम मुझे ठीक है, लेकिन इस कमरे में इतनी ठंड क्यों है, मुझे सर्दी लग रही है शायद तुम नहीं जानती होगे, इस कमरे में एसी लगा है एसी? मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि मुझे ससराल में एसी लगा हुआ मिलेगा चौको मत कुमद, यहाँ तुमें ऐसी बहुत सी चीज़े मिलेंगी जो तुमने नहीं देखी होंगे मैं तुमें वो सब सुख दूँगा, जिनसे तुम बंचित रही हो सुभा उठकर कुमद ने अपने माइके की साड़ी पहन ली सोनिया गुसे में बोली यह तुम्हारा जोपड़ पट्टी वाला माइका नहीं है यह क्या पहना है तुमने, कोई क्या कहेगा हम बड़े लोग हैं, यहाँ ऐसे कपड़े पहनोगी मैं दूसरी साड़ी लाती हूँ सोनिया कुमद के कमरे में गई, तो एसी चला हुआ था एक भारी सी साड़ी कुमद को देते हुए वह बोली महरानी, पूरी रात एसी चलाया है जानती हो इसका बिल देना पड़ता है पर तुम्हें कैसे पता होगा, तुम्हारे घर में तुम पंखा भी नहीं था सोनिया बात बात पर कुमद को माइके की गरीबी के ताने देती थी लेकिन कुमद सब चुप चाप सहती रही ऐसे ही एक साल गुजर गया एक दिन कुमद हॉल का एसी ज़ाडू से ज़ाड रही थी अचानक से एसी में स्पार्किंग हुई और वो बंद हो गया सोनिया जोर से चिलाई तुमने इसमें क्या कर दिया इसकी कीमत जानती हो इतना तो तुम्हारे पिता ने तुम्हारी शादी में भी नहीं लगाया जितनी इसकी कीमत है कभी कुछ देखा होता तो पता चलता कुमुद अपनी कमरे में जाकर रोने लगी मनीश अपनी भावी की आवाज सुन रहा था मनीश आकर सोनिया से बोला भावी ये क्या है तुम बार बार उसे उसकी खरीबी का दाना देती हो आखिर वो बिचारी कब तक बरदाश्ट करेगी तो सोनिया बोली ओहो उसके लिए आज भावी से तेज आवाज में बात कर रहे हो बरदाश्ट करने की जरूरत ही क्या है हमने तुम लोगों का ठेका नहीं लिया है चले क्यों नहीं चाते उसे यहां से लेकर भावी ये क्या कह रही है और भीया आप भी चुप सुन रहे हैं तेरी भावी सही कह रही है मनीश रोज रोज के जगडे से अलग होना ही बेहतर है जाओ लेकिन यहां से कुछ नहीं मिलेगा बाप की एक लाग की संपत्ती को करोडों में वदला है इन्होंने दिन रात महिनत की है जाओ और जो करना है अपने बलबूते पर करो मनीश दुखी हुआ आज तक उसने जो भी कमाया सब भावी के हाथ में सौप दिया था आज उसके पास कुछ नहीं था कुमद परिशान होकर मनीश से बोली अब हम कहां जाएंगे कुमद मेरे पास कुछ नहीं है भावी ने वो देखो तुम्हारा बैक भी पैक करके बाहर रख दिया है चलो मनीश जब तक कोई इंतजाम नहीं होता आप मेरे घर चलो कुमद मनीश के साथ अपने घर आ गई बहुत गर्मी थी मनीश पसीने में तर बतर था यहां पंखा था न कूलर आपको तो एसी की आदत है न एसी के बिना कैसे रहोगे कुमद मैं तो रह लूँगा लेकिन यह देखो तुम्हारे माते पर भी पसीना है कुमद हाथ के पंखे से हवा करने लगी मनीश उसे प्यार से बोला रहने दो कुमद तुम ठक जाओगी सच बहुत बड़ी बाते बिना इसी के रहना मैं जल्दी कुछ इंतिजाम करता हूँ अगले दिन बाहर से आकर सुखबीर ने कुमद को लिफाफा दिया कुमद ने लिफाफा खोल कर देखा तो वह उसका जॉइनिंग लेटर था कुमद खुशी के मारे उचल पड़ी सुखबीर ने पूछा क्या हुआ बेटी तो कुमद ने कहा पापा मेरा बैंक मैनेजर की पोस्ट के लिए जॉइनिंग लेटर आ गया मेरी नौकरी लग गई अब वो दिन दूर नहीं कि हमारे घर में भी सभी सुविधाएं होंगी मनीश बेटा कहा थे तुम जानते हो कुमद की नौकरी लग गई बाबजी बधाई हो आज मुझे भी एक बहुत अच्छी नौकरी मिल गई है सब लोग बहुत खुश थे कुमद बोली मनीश अपनी पहली सालवी से हम अपने घर में एसी लगाएंगे ताकि लोगों को भी पता चले कि हम करीबों के घर में भी एसी है कुमद ने अपने पिता के घर में एसी लगवाया पूरा गाउं देखने के लिए तूट पड़ा पूरे दिन औरतें गर्मी से बचने के लिए कुमुद की मा के पास बैठने लगी एक दिन सोनिया और अमित ढूनते हुए कुमुद के घर के पास आ पहुँचे सोनिया ने एक लड़के से पूछा अरे भाई सुनो क्या कुमुद का घर यही है तब ही कुमुद बाहर निकली और बोली अरे दीदी और भाई सहाब आप हम गरीबों के घर आपका कैसे आना हुआ आवाज सुनकर मनीश भी आंगन में आ गया आप लोग किसी ने आप लोगों को यहां आते हुए देख तो नहीं लिया बेकार में आपकी एज़त खराब हो जाएगी हमें माफ कर दो कुमुद तुम घर से क्या आई हमारे घर की तो लक्षमी ही रूठ गई हाँ मनीश शेर माकेट में मेरा सारा पैसे डूब गया मैं बरबाद हो गया यहां तक की मकान बेच कर करजा उतारना पड़ा भाईया बहुत दुखवा सुनकर वो मकान हमारे दादा ची का था तुम दोनों हमें माफ कर दो हमको हमारे किये की सजा मिल गई है दीदी ये क्या कह रही हो आप बड़ी हो हमसे माफी मत मागो हमें आशिरवाद दो आप भीया भाबी अंदर आकर वैटो जिस ऐसी के लिए हमें घर छोड़ना पड़ा आज हम गरीब होने भी वो ऐसी लगा लिया है हम लोग बहुत खुश हैं जब तक आपकी कहीं विवस्था न हो आप हमारे साथ रहो सोनिया और अमित रोने लगे तुम दोनों बहुत अच्छे हो मैंने कुमुत की गरीवी का मजाख उड़ाया और आज मेरे सामने उससे भी ज्यादा बुरे दिन आ गए नहीं दीदी दिल छोटा मत करो हम सब मिलकर सब कुछ ठीक कर लेंगे और फिर से सब एक साथ रहेंगे अपने एसी वाले घर में एक बार सब के चहरे पर फिर से एक हंसी लोटाई